नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। इस वक्त rajasthan में सियासी संग्राम देखने के लिए मिल रहा है और इस सियासी संग्राम में कोई एक दूसरे से नहीं बल्कि कांग्रेस के अंदर ही कांग्रेस के नेता एक दूसरे से भिड़ते नजर आ रहे हैं। जिस तरीके से कल Ashok Gehlot Sonia Gandhi से मिलने पहुंचे 10 जनपथ में, उसके बाद उनसे माफी भी मांगी, सुर बदल गए उनके, अध्यक्ष का चुनाव लड़ने से मना कर दिया, सीएम रहने की बात कह दी, तो उनके ठीक मिलके जाने के बाद Sachin Pilot भी 10 जनपथ पहुंचे Sonia Gandhi से मुलाकात करने के लिए। मौके पर priyanka gandhi वाड्रा भी मौजूद रही और उनसे मुलाकात करके जब निकले Sachin Pilot, उनके चेहरे पे मुस्कुराहट थी और इसके बाद उन्होंने मीडिया से बात भी की। क्या कुछ कहा Sachin Pilot ने, इसके बारे में जरा विस्तार से जान लेते हैं और किस तरीके से rajasthan की सियासत में Sachin Pilot की एंट्री होने की संभावना जताई जा रही है या दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि आला कमान के पास कुछ पंजाब जैसा प्लान है और यहाँ पर भी कुछ सिद्धू और चरणजीत सिंह चन्नी वाला खेल देखने के लिए मिलेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर क्या कुछ कनेक्शन है, क्या कुछ अटकलें हैं, तो इससे हम विस्तार से बात कर लेते हैं। बता दें आपको, Sachin Pilot ने कल, अ, जो है Sonia Gandhi से दस जनपथ में मुलाकात की और उसके बाद वो मीडिया से बात करते हुए कहा कि
मैंने कांग्रेस अध्यक्षा से मुलाकात करी और उन्होंने बहुत शांतिपूर्ण तरीके से हमारी सारी बातों को सुना और जो भी घटनाक्रम हुआ rajasthan के जयपुर के अंदर उस पर विस्तार से हमने चर्चा करी है। और मैं मानता हूं कि जो मेरे सेंटिमेंट्स थे, जो मेरी भावनाएं थी, जो मेरा फीडबैक था, वो मैंने बहुत इत्मीनान से कांग्रेस अध्यक्षा Sonia Gandhi जी को बताया है। और हम सब यही चाहते हैं कि हम किसी तरह मेहनत कर कर 2023 का विधानसभा चुनाव जीतें, उसके लिए हमको मिलकर काम करना पड़ेगा। और rajasthan के संदर्भ में जो भी निर्णय या जो भी डिसीजन लेना है वो congress party लेंगी। हम सबका एक ही उद्देश्य है कि कैसे हम सब साथी मिलकर rajasthan सहित बाकी राज्यों में congress party की चुनाव को सुनिश्चित, जीत को सुनिश्चित करें। और मुझे पूरा यकीन है कि हम लोग अगले 12-13 महीने में खूब मेहनत कर कर दोबारा कांग्रेस।
आज मैंने कांग्रेस की अध्यक्ष से मुलाकात की है, उन्होंने मेरी बातों को बहुत ठंडे दिमाग से सुना है। हमने एक डिटेल डिस्कशन की है जो भी जयपुर और rajasthan में हुआ है, उनको मैंने अपने जो सेंटिमेंट्स है वो बताए हैं, मैंने अपने फीडबैक भी उन्हें दिए हैं और हम बस यही चाहते हैं कि हम सब मिलकर 2023 का चुनाव जीते, वो भी rajasthan में, जिसके लिए हम सबको मिलकर काम करना पड़ेगा और बहुत ही मेहनत से काम करना पड़ेगा। इसके बाद उन्होंने कहा है कि जो भी डिसीजन rajasthan के मामले में बनाया जाएगा आला कमान की तरफ से वो आ, मुझे जो है मान्य है। उन्होंने कहा कि मैं बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट हूँ कि आने वाले 12-13 महीने जो है फिर से कांग्रेस की सरकार जो है बनेगी, वो भी हमारे मेहनत से। Sachin Pilot ने ये सारी बातें जो है Sonia Gandhi से मुलाकात करने के बाद कही है और आपको बता दें कि इस मुलाकात के कई मायने बताए जा रहे हैं। अब इस दौरान कई सारी जो है सूत्रों की बात कही है या अटकलें कही है जो बड़ी तेज है, वो कुछ इस प्रकार है, हम आपको बताते हैं। पहला ये कहा जा रहा है कि priyanka gandhi भी 10 जनपथ में मौजूद थी जब Sachin Pilot Sonia Gandhi से मिलने आए थे। इस दौरान पायलट कैंप के हिसाब से मीटिंग में priyanka gandhi ने Sachin Pilot को ये कहा कि इन्हें ही मुख्यमंत्री rajasthan का बनाया जाएगा। उसके बाद Sonia Gandhi ने भी ग्रीन सिग्नल दिया है कि पायलट को rajasthan का मुख्यमंत्री बनाया जाएगा पायलट कैंप के हिसाब से। इसके बाद एक और जो बातें हैं वो ये है कि gehlot ने अभी तक Sonia Gandhi से अपने रेजिग्नेशन को लेकर बात नहीं की है। इसके बाद सोनिया ने भी Ashok Gehlot से उनका प्रेसिडेंट रेस से नाम विड्रॉ करने के लिए अब तक नहीं कहा है। जी ट्वेंटी थ्री के लीडर्स digvijay singh को पार्टी का प्रेसिडेंट नहीं बनाना चाहते हैं कि उनको लगता है कि वो rahul gandhi के प्रॉक्सी होंगे। जी ट्वेंटी थ्री के लीडर्स जो है वो gehlot के पीछे रैली कर रहे हैं और tharoor को जो है बैकअप दे रहे हैं और वो दिग्विजय को किसी भी तरीके से कांग्रेस का प्रेसिडेंट नहीं बनना देखना चाहते हैं। अब सूत्रों का ये भी कहना है कि जैसे कि प्रियंका ने सिद्धू के साथ पंजाब में डील को सील किया था कि ठीक है मुख्यमंत्री चन्नी को बनाएंगे, प्रभारी आपको बनाएंगे, पावर आपके हाथ में होगा, कुछ ऐसा ही खेल जो है Sachin Pilot के साथ rajasthan में देखने के लिए भी मिल सकता है, क्योंकि लगातार Ashok Gehlot के गुट के तरफ से ये बातें कही जा रही है कि rajasthan का कोई दूसरा मुख्यमंत्री नहीं बनेगा। अगर मुख्यमंत्री बनना है ये या तो वह Ashok Gehlot ही रहेंगे या Ashok Gehlot के पसंद का किसी किसी और को बनाया जाएगा, और अगर इसके खिलाफ आला कमान कुछ कहती है तो फिर हम अपना इस्तीफा दे देंगे। तो अब दिलचस्प जो है ये मुकाबला होते जा रहा है। rajasthan की राजनीति हर पल जो है करवट बदल रही है और इस बीच
जो घटना हुई परसों के रोज, दो दिन पहले, वो घटना इतना हिला के रख दिया हम सबको। मुझे जो दुख है वो मैं जान सकता हूँ, क्योंकि पूरे देश में मैसेज चला गया जैसे मैं मुख्यमंत्री बना जाना चाहता हूँ, इसलिए सब कुछ हो रहा है। मैंने सोनिया जी से भी सॉरी फील किया है। एक लाइन के प्रस्ताव करने का हमारे यहाँ हमेशा से ही कायदा रहा, आप सबको मालूम है, आप सबको मालूम है। दुर्भाग्य से उस वक्त ऐसी स्थिति बन गई, वो प्रस्ताव पास नहीं हो पाया, क्योंकि मैं सीएलपी लीडर हूँ, वहाँ पर मुख्यमंत्री हूँ, और मैं उस प्रस्ताव को पास नहीं करवा पाया, कारण चाहे कुछ भी रहे होंगे। तो मेरी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि एक मुख्यमंत्री होने के बावजूद भी मैं एक प्रस्ताव, एक लाइन का जो हमारी परंपरा है, पहली बार वो परंपरा के अंतर्गत वो प्रस्ताव पास नहीं हुआ। मैंने उनसे मिला, कोची में जाकर के रिक्वेस्ट की कि आप अध्यक्ष का चुनाव लड़ें। आखिर में उन्होंने अस्वीकार कर दिया, मैं मेरी बात को कायम हूँ, मैं इलेक्शन लड़ूंगा नहीं। तो मैंने कहा भाई जो सबकी भावना है कार्यकर्ताओं की, नेताओं की, तो मैं फिर चुनाव लड़ूंगा, ये मैंने कहा था। सुनिए आप, पर अब क्योंकि कल परसों की घटना हुई है और मेरी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो प्रस्ताव पार होता, तो मैंने तय किया है अब मैं इस माहौल के अंदर चुनाव नहीं लड़ूंगा।
Sachin Pilot की मुलाकात और बयानबाजी देखने के लिए मिल रही है। सोनिया के मुलाकात के बाद जो है कई सारे संकेत भी देखने के लिए मिल रहे हैं। कल Ashok Gehlot ने कहा कह दिया था कि मैं अध्यक्ष का चुनाव नहीं लड़ूंगा, क्योंकि अध्यक्ष पद का चुनाव उन्हें लड़ने में कोई दिलचस्पी नहीं है। आलाकमान चाहते थे कि Ashok Gehlot लड़े, लेकिन Ashok Gehlot को मुख्यमंत्री की कुर्सी काफी ज्यादा रास आ रही है। यही कारण है कि अब ये मामला दिलचस्प हो रहा है। यही नहीं, वफादार Ashok Gehlot जो है अब ये बागी गुट में शामिल होने की अटकलें भी तेज है, क्योंकि जी ट्वेंटी थ्री के साथ वो संपर्क में है और अध्यक्ष चुनाव में टक्कर की भी तैयारी देखने के लिए मिल रही है। बता दें इसी बीच जिस तरीके से लगातार आपको बता दें कि धमकी देने की भी बात आ रही है कि गहलोत ग्रुप के कह रहे हैं कि मिड टर्म इलेक्शन के लिए तैयार है, लेकिन Sachin Pilot को नहीं बनने देंगे, जो भी होगा जैसा भी होगा वो अब की जा रही है तो Ashok Gehlot के लिए। वहीं आपको बता दें कि कहा जा रहा है कि गहलोत की विदाई की पटकथा लिखी जा चुकी है और सीएलपी की फिर से बैठक होगी और बागियों को भी संदेश दिया जाएगा। बता दें कि जो फैसला जिस तरीके से कमान सौंपी जाएगी या नहीं जाएगी, ये फैसला दो एक दो दिन में दिल्ली के दस जनपद से जयपुर पहुंचने वाला है। Rajasthan के मुख्यमंत्री से Sonia Gandhi ने मुलाकात के बाद रविवार को विधायक दल की बैठक को लेकर भी हंगामा हुआ। उसके बाद जो है वो कांग्रेस अध्यक्ष का चुनाव नहीं लड़ने जा रहे हैं, मुख्यमंत्री पद को लेकर फैसला Sonia Gandhi ही करने वाली है। इसे कुछ मिनटों बाद कांग्रेस के संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल ने कहा कि एक दो दिन में फैसला किया जाएगा। पार्टी सूत्रों के मुताबिक गहलोत की विदाई लगभग तय हो चुकी है और फिर भी फिर जल्द विधायक दल की बैठक बुलाई जा सकती है। एक बार फिर विधायकों को एक लाइन का प्रस्ताव पास करने के लिए भी कहा जाएगा। एक तरफ जहां गहलोत को दिल्ली में सख्त संदेश दे दिया गया, तो दूसरी तरफ उनके समर्थक विधायक मंत्रियों को संदेश दिया गया है कि अनुशासनहीनता पर एक्शन लिया जाएगा। Sachin Pilot से मिलने के तुरंत बाद ही एडवाइजरी जो है वो जा, जा, जारी कर दी गई है उन सभी के लिए जो कि बागी ते, तेवर अपनाए हुए हैं। Sonia Gandhi से के तरफ से सख्त निर्देश भी दिया गया है किसी तरीके की कोई बयानबाजी नहीं की जाएगी, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप नहीं लगाए जाएंगे, इससे पार्टी को नुकसान हो रहा है तो जितना हो सके मीडिया में किसी भी तरीके की टिप्पणी करने, किसी भी तरीके की बयानबाजी देने से बचना है और बारह तेरह महीनों तक चुपचाप जो है इस rajasthan संकट को काटना है, इस पर किसी तरीके की कोई बयानबाजी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तो ये जो है बयान दिया गया है gehlot कैंप की तरफ से। gehlot कैंप की तरफ से लगातार आपको बता दें कि Sonia Gandhi पर जो है इनडायरेक्टली धमकियां धमकियां जो है दी जा रही है कि gehlot को छोड़ के दूसरा विकल्प नहीं चुना जा सकता है, वरना मिड टर्म इलेक्शन करवाए जाएंगे क्योंकि वो किसी और को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। gehlot कैंप के कई विधायक और मंत्री Sachin Pilot के खिलाफ जमकर जो है नारेबाजी कर रहे हैं, कभी उन्हें निकम्मा कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं। तो साफ तौर पर अगर आप देखेंगे निष्कर्ष की बात करें तो ये है कि gehlot Sachin Pilot को बनना नहीं देना चाहते हैं, Congress आला कमान Sachin Pilot को छोड़ना नहीं चाहती है क्योंकि Sachin Pilot के लिए BJP में रास्ते खुले हुए हैं। Sachin Pilot ना चले जाए उनको पकड़ के रखने की कोशिश कर रही है। पकड़ के रखने की कोशिश करने के लिए ना gehlot को नाराज कर सकते क्योंकि उनके साथ कई सारे विधायक का जो है इस वक्त उनके लिए विधायकी से इस्तीफा देने के लिए तैयार है, तो अशोक को Ashok Gehlot को वो परेशान नहीं कर सकते, यानी नाराज नहीं कर सकते हैं, और Sachin Pilot को भी वो नाराज नहीं कर सकते हैं। और ऐसे में ये पूरा सिचुएशन जैसा कि हम आपको बता रहे थे नवजोत सिंह सिद्धू और चरणजीत सिंह चन्नी का है, जहां पर किसी को भी नाराज नहीं किया जा सकता। और यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि मास्टर स्ट्रोक जो है Congress खेल सकती है और खेलते हुए पायलट को फ्रंट पर ये नहीं लाएंगे। पायलट को जैसा कि priyanka gandhi आ, कहा जा रहा है कि priyanka gandhi के साथ मिलकर जो है एक डील सील की जाएगी, Ashok Gehlot का नाम आगे रहेगा और rajasthan में एक अहम पद देकर Sachin Pilot को कुछ दिनों के लिए शांत कराया जाएगा जब तक पूरी तरीके से चुनाव ना हो जाते, जीत नहीं हो जाता और उसके बाद जो है आगे का फैसला लिया जाएगा। और तेरह महीने के लिए जो तेरह महीना का जो अंतराल है, इस तेरह महीने के लिए चुपचाप बिठाए रहने के लिए एक पार्टी में किसी तरीके की अंदरूनी कला ना हो, उसके लिए Sachin Pilot को एक पद दे दिया जाएगा। Ashok Gehlot के साथ भी जो है टर्म्स बिठाए जाएंगे और इसे लेकर चलना पड़ेगा। बता दें कि जिस तरीके से पायलट का बयान आया है उसे लोग, कई सारे लोग इस पर प्रतिक्रिया दे रहे हैं और कह रहे हैं कि अब पायलट को बेइज्जती की आदत हो चुकी है और पायलट को हर बार इसी तरीके से धुतकारा जाता है, नकारा जाता है, लेकिन पायलट फिर भी Congress के हैं और वो हमेशा Congress के पास पड़े रहते हैं इस उम्मीद में कि कल को कुछ अलग हो जाएगा। ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला विस्तार से बताया किस तरीके से मुलाकात हुई, मुलाकात के बाद क्या कुछ बयान है और बयान के बाद किस तरीके की अटकलें हैं, सूत्रों के हिसाब से क्या खबरें आ रही है और इन सभी पर पूरा मामला दो तीन दिनों में साफ हो जाएगा। तो ऐसे में इस पूरे मामले पर आपकी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।